तो ये हमारी ये आ चुकी है। तो हमारा ये रीसेट बटन आ चुका है यहाँ पे अच्छे से। और अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा कैसे अब Layout में चेंजेस हो चुके हैं। लेकिन अभी इसमें हमारा सिर्फ ये रीसेट बटन कहाँ है, सिर्फ हमने Layout में ऐड करा है। अब भी अगर मैं इसको यहाँ पे मैंने स्कोर टाइप करे, स्कोर पे क्लिक करा कि टीम ए के इतने स्कोर हो गए, अगर मैं रीसेट पे क्लिक करूँ तो अब भी रीसेट पे कुछ हो रहा नहीं है। रीसेट बटन अभी हमारा वर्किंग कंडीशन में नहीं है, सिर्फ प्लेस करा है हमने। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें उसकी फंक्शनैलिटी ऐड करनी है। और उसकी फंक्शनैलिटी ऐड कहाँ करेंगे हम, जावा फाइल में जाके। तो जावा फाइल में जाके हम कहाँ ऐड करेंगे, आप यहाँ पे कहीं पे भी इसकी कोडिंग लिख सकते हो। हम क्योंकि रीसेट बटन बिल्कुल एंड में है तो हम एंड में ही लिखते हैं। याद रखिएगा ये जो लास्ट कर्ली ब्रैक ये है ब्रैकेट है, इसके हमेशा अंदर लिखना है आपको, राइट। किसी भी मेथड की जो सारे मेथड होते हैं इसके अंदर नहीं लिखना है आपको। ये ओवरराइड वाला भी मेथड होता है और ये जो हमने मेथड लिखे हैं ये वो हैं। और जो यहाँ पे मेन एक्टिविटी हम बिल्कुल ऊपर लिखते हैं वो क्या होता है, ग्लोबल वेरिएबल्स। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, अब इसके लिए एक फंक्शन लिखेंगे रीसेट के लिए। तो मैं लिख दूंगा public public void V O I D void and हमें क्या करना है, रीसेट करना है स्कोर को। तो मैं लिख सकता हूँ रीसेट स्कोर, राइट। इसका मैंने नाम इसलिए चूज़ करा है क्योंकि सेंसिबल है, हमें स्कोर ही रीसेट करना है। तो मैं इसको सीधा स्कोर रीसेट करके इसको व्यू we कर देंगे। अब हमारा क्या हो गया, हमने ये तो लिख दिया है, बट अभी हमने एक और प्रॉब्लम है, ये देखिए हाईलाइट नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि ये कभी यूज़ नहीं हुआ। तो हमें ऑन क्लिक वाला मेथड भी यूज़ करना था कि मैं क्लिक करूं इस पर तो इस पर कुछ फंक्शनैलिटी हो, राइट। तो यहाँ पे हमारा ये रह गया था, तो मैं इस पर ऑन क्लिक और ऐड कर दूंगा। ऑन क्लिक किस पे आया, रीसेट स्कोर। देखिए यहाँ पे सबसे नीचे ये मेथड लिख के आ रहा है रीसेट स्कोर। तो जैसे ही ऑन क्लिक पे कहाँ जाए ये, रीसेट स्कोर पे। तो ये रीसेट स्कोर पे चला जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे रीसेट स्कोर अब देखिए हाईलाइट हो चुका है, इसकी फंक्शनैलिटी हमने ऐड कर दी है। अब इसमें लिखेंगे, अब एक चीज़ और समझनी है हमें कि हमें क्या-क्या चाहिए। एक तो सबसे पहले हमें चाहिए कि इसको जैसे ही हम रीसेट बटन पे क्लिक करें, राइट, हमारा जो ये वाला बटन है रीसेट, इस पर क्लिक होते ही सबसे पहले क्या हो, सबसे पहले जो स्कोर था टीम ए का, एक तो वो ज़ीरो हो जाए, और स्कोर था टीम बी का वो ज़ीरो हो जाए, और उसके बाद जब दोनों के स्कोर ज़ीरो हो जाए हमें डिस्प्ले कराए वो, राइट। तो <clears throat> इसकी फंक्शनैलिटी क्या है कि पहले हमें स्कोर ज़ीरो करना है दोनों का और उसे शो करना है। ये हमारे चार स्टेप हैं।
एक्चुअली जो हमारे स्टार्टिंग के दो स्टेप हैं जो उसे पहले ज़ीरो करेंगे वो हमें शो नहीं होंगे, राइट, क्योंकि वो हमारे व्यू में नहीं है। कौन से दो स्टेप हमें दिखेंगे जो जब हम डिस्प्ले करेंगे उसे, तो डिस्प्ले करेंगे अब तो उसे कैसे वर्क करेंगे यहाँ पे देखेंगे हम। तो यहाँ पे मैं क्या ऐड करूँ, सबसे पहले हमें क्या करना है, स्कोर जो करना है टीम ए का उसे ज़ीरो करना है। तो स्कोर क्या था, स्कोर ऑफ टीम ए, ये आ गया स्कोर ऑफ टीम ए, इसे क्या कर दिया हमने, ज़ीरो। क्या ही करना था हमें, सबसे पहले क्या करना था, स्कोर जो करना था टीम ए का उसे ज़ीरो करना था, और स्कोर टीम बी का भी क्या करना था हमें, ज़ीरो। तो यहाँ पे मैंने इनिशियलाइज कर दिया और सेमीकोलन दे दिया है। तो इस चीज़ को आप बिल्कुल ना भूलें कि ये क्या है, एक ग्लोबल वेरिएबल है। जैसे ही मैंने रीसेट करा तो जब मैंने यहाँ पे इसे ज़ीरो करा तो चाहे मैंने स्कोर यहाँ पे टीम ए टीम बी का कुछ भी स्कोर हो वो स्टोर है उस टाइम पे, लेकिन जब मैंने यहाँ पे ज़ीरो करा तो जैसे ही यहाँ पे इसकी वैल्यू बढ़ रही थी थ्री फोर फाइव सिक्स, ऐसी यहाँ पे उसकी वैल्यू अब क्या स्टोर हो जाएगी, ज़ीरो। तो जो उसकी इनिशियल वैल्यू है ज़ीरो, वो दोबारा कहाँ रिटर्न हो जाएगी, जो यहाँ पे हमने ग्लोबल वेरिएबल में उसकी वैल्यू दी थी ज़ीरो। तो यहाँ पे तो ये आ गया हमारा ज़ीरो। अब इसको हमें डिस्प्ले करवाना है। अभी तो हमने क्या दिया है, सिर्फ ज़ीरो करी है वैल्यू, डिस्प्ले भी तो करवाना है ना। तो डिस्प्ले अभी तक हम स्कोर कहाँ से डिस्प्ले करवाए थे, यहाँ से। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, स्कोर दिखाना है मुझे किसका, टीम ए का। तो मैंने ये क्या दे दिया, टीम ए, और display, display for team B, और इसमें क्या दिखाना है, स्कोर क्या दिखाना है, टीम बी का। तो ये हमारा अब पूरा हो चुका है। तो इसमें क्या चीज़ थोड़ी सी ये देख सकते हैं आप, थोड़ा टेक्निकल यहाँ पे ये है कि ये जो डिस्प्ले फॉर टीम बी वाला फंक्शन मेथड था हमारा वो कहाँ है, मैंने कंट्रोल बी जैसी करा तो ये यहाँ कहाँ जाऊँगा, यहाँ पे। इस वाले मेथड का क्या काम था, सिर्फ डिस्प्ले करवाना, चाहे वो स्कोर हो या फिर रिसेट का स्कोर हो। और हमने यहाँ पे स्कोर क्या दे दिया, इनिशियलाइज कर दिया है ज़ीरो। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे score team A equals to zero दिया तो ये कहाँ गया है, यहाँ पे, और ये सीधा मेथड में जाके इसने डिस्प्ले करा दिया ऐसी टीम बी का। तो एक बार हम रन करके देख लेते हैं क्या हमारा रीसेट बटन अब वर्क कर रहा है या नहीं। ये थोड़ा सा आप लोगों को कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बट जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ये चीज़ें आपको आसान लगती रहेंगी। तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारा एप्लीकेशन आ गया है। यहाँ पे जैसे हमारा, क्योंकि एक चीज़ ये भी चेक करते रहा करिए कि हमने कोई चीज़ चेंज करी है अपने कोड में तो कोई और चीज़ ख़राब ना हो जाए उस कोडिंग की वजह से, क्योंकि ऐसा बहुत होता है आप कुछ और कोड करते हो और वो at the end of the day हमारी कोई और फंक्शनैलिटी रुक जाती है वर्क करने।
तो अब हमारा क्या है, मोमेंट ऑफ ट्रूथ आ गया कि हमें अगर रीसेट पे क्लिक करेंगे क्या ये सारी वैल्यू ज़ीरो होंगी। तो जैसे ही मैंने ज़ीरो पे क्लिक करा तो आप देख सकते हैं टीम ए और टीम बी क्या हो गई है, ज़ीरो। अब मैं फिर से क्लिक करूंगा तो दोबारा से रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देगा वैल्यूज़ को। तो जैसे ही इनका टीम, टीम ए और टीम बी का गेम ख़त्म होगा तो एक हम क्या कर देंगे, रीसेट कर देंगे ताकि उनकी वैल्यू दोबारा से हो जाए ज़ीरो। अब इसमें एक चेंज और भी है, ज़रूरी नहीं है हर चीज़ का एक ही सॉल्यूशन नहीं होता, आप इसमें एक चेंज और भी कर सकते हो कि सिंपली एक सीन ये भी है, यहाँ पे score team A zero score team B zero ना करके यहाँ पे अगर मैं डायरेक्ट ज़ीरो और यहाँ पे डायरेक्ट मैं अगर ज़ीरो दे दूँ और ये स्कोर टीम ए और स्कोर टीम बी था इन्हें डिलीट कर दूँ तो आपको क्या लगता है अब भी क्या दिखाएगा ये? एक बार रन करके देखते हैं और देखते हैं क्या अब भी ये वही दिखाएगा या कुछ डिफरेंट है इसमें। अब अगर मैंने स्कोर टीम ए और स्कोर टीम बी हटा दिया है तो मैंने यहाँ पे थ्री टू यहाँ पे दे दिए, इनके स्कोर दे दिए। अगर अब मैं रिसेट करूँगा तो आप देख सकते हैं अब भी ये क्या हो रहा है, ज़ीरो ही हो रहा है। लेकिन आपने एक बात नोटिस करी, ये स्कोर सिर्फ ज़ीरो दे तो दिया लेकिन जो इसकी इनिशियल वैल्यू है वहीं से स्टार्ट होगी। तो इसलिए हमने क्या करा, जो इसकी इनिशियल वैल्यू थी स्कोर में वो रिकॉर्ड रही, तो इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पे तो तरीके बहुत हैं इसे सॉल्व करने के, इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व किया जा सकता है कि इनिशियल वैल्यू भी इनकी हम क्या कर दें, ज़ीरो कर दें। लेकिन जो बेस्ट मेथड है वो यही है कि हम सीधा इसे स्कोर ना देके एक फंक्शनैलिटी वाइज भी हमारा क्या बेटर रहता है, यही बेटर रहता है कि क्योंकि हमने स्टार्टिंग में समझा था जो हमारी स्टार्टिंग की वीडियोस थी उसमें ये लिटरल वैल्यूज़ होती हैं जो हम असाइन कर देते हैं, जो हार्ड कोर सेटअप होता है, जो हार्ड कोर हमने इंस्टॉल कर दी उसमें कि यही होगा। तो ये चीज़ें एक्चुअली थोड़ी लॉन्ग रन में जब थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं आप, उसमें हमारी सक्सेसफुल नहीं रहती हैं। तो इसलिए हम हमेशा क्या रखते हैं, कोशिश करते हैं कि जो हमारा ऐप हो वो थोड़ा इंटरेक्टिव रहे और उसमें वैल्यूज़ जैसे जैसे हम चेंज करें वैसे वैसे चेंज होती रहे, हमें ज़्यादा उसमें वर्क ना करना पड़े। तो हमारा सब कुछ यहाँ पे रेडी हो चुका है और यहाँ पे एक बार और हम रन करके देख लेते हैं कि हमारा ऐप सही वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने क्लिक करा, रीसेट करा और दोबारा से वैल्यू स्टार्टिंग से ही स्टार्ट हो रही हैं। तो यहाँ पे हमारा जो कोड काउंटर ऐप था बेसिकली 95% हमारा कंप्लीट हो चुका है। हमने क्या सीखा इन सब में कि रिस्पॉन्सिव बटन्स कैसे बनाते हैं, कैसे उनके अलग-अलग Layout बनाएंगे, कैसे नेस्टिंग इसमें थोड़ी और हमारी कॉम्प्लिकेटेड आई, कैसे एक रीसेट बटन बनाएंगे जिससे हमारे स्कोर रीसेट हो सकें और इंटरेक्टिव हो सका पूरा ऐप एक दूसरे के साथ। लेकिन अभी इसमें हमारा और क्या है, अभी इसका थोड़ा लुक और अभी अच्छा बनाएंगे हम, उससे देखेंगे कि कैसे हमारा लुक और बेटर हो सकता है और कैसे ये थोड़ा दिखने में और बेटर हो सकते हैं, बना सकते हैं हम इसे। क्योंकि आप कोई भी ऐप बनाओ तो आप खुद भी अब ऐप यूज़ करते हो तो ज़रूरी नहीं है सिर्फ ऐप की फंक्शनैलिटी। आप देखो कि अच्छा आपने कोई ऐप इंस्टॉल करा सिर्फ उसकी, क्योंकि उसका जो अपीयरेंस होता है वो ऐप का बहुत ज़रूरी होता है कि यूज़र को अच्छा लगे देखने में। ये हमारी फंक्शनैलिटी तो अच्छा कर रहा है बट दिखने में इतना अच्छा नहीं है, तो हमें एक ऐप की इसकी अपीयरेंस देना, अच्छी देना बहुत ज़रूरी है। तो अभी हम वो देखेंगे कि इसके थीम कैसे चेंज करेंगे और कैसे इसमें और इसकी अपीयरेंस बेटर करेंगे।